आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड्स, हमारा क्वेश्चन है सी सी धारिता वाले पाँच संधारित्र चित्र 1.27 के अनुसार जोड़े गए हैं। P और R बिंदुओं के बीच धारिता का P और Q बिंदुओं के बीच धारिता के साथ अनुपात है। ओके, तो यहाँ पे हमें जो है ये फिगर जो हमें गिवन है, यहाँ पे फिगर में हमें जो है पाँच संधारित्र हमारे जुड़े जोड़े गए हैं। तो इसमें हमें क्या बताना है, इसमें हमें ये बताना है कि हमारा जो P और R बिंदुओं के बीच जो हमारा धारिता होगी, मीन्स हमारे ये P पॉइंट है और ये हमारे क्या है R पॉइंट। P और R के बीच हमारी जो धारिता है उसका P और जो हमारा जो है Q के बीच धारिता का जो हमें क्या निकालना है, अनुपात निकालना है। तो यहाँ क्वेश्चन में हमें जो है चार ऑप्शन भी गिवन है। ओके, चार ऑप्शन हमारे कौन कौन से है क्वेश्चन में। पहला हमारा जो है, पहला हमारा थ्री अनुपात वन है, सेकंड फाइव अनुपात टू है, थर्ड हमारा टू अनुपात थ्री है, फोर्थ हमारा वन अनुपात वन है। ओके, तो बेसिकली हमें इस क्वेश्चन में जो है क्या करना है, हमें जो है यहाँ पे जो है दो अलग अलग बिंदुओं के बीच जो है हमें धारिता निकाल के जो है तुल्य धारिता निकाल के उसका अनुपात निकालना है। पहले हमें क्या करना है, P और R के बीच में जो हमें धारिता निकालनी है, फिर हमें जो है यहाँ पे P और जो है Q के बीच धारिता का जो है हमें अनुपात निकालना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे देखते हैं P और R। सबसे पहले हम इस P बिंदु और R बिंदु के बीच हमें जो है धारिता का अनुपात निकालेंगे। यहाँ पर हमारा जो है C धारिता के पांच संधारित्र जो है इस तरीके से क्रम में जुड़े हुए हैं। ओके, तो हम सबसे पहले जो है यहाँ पे क्या करेंगे, हम जो है सी पी आर के बीच में जो है तुल्य धारिता निकालेंगे। ओके, सबसे पहले हम क्या करेंगे, सी पी आर के बीच हम जो है तुल्य धारिता निकालेंगे। अब ये कैसा हो जाएगा, हमारा पी पॉइंट कहाँ है, हमारा पी पॉइंट ये है और आर पॉइंट हमारा कहाँ पे है, आर पॉइंट हमारा ये है। ओके, तो हमारा अगर देखें तो हमारा P और R के बीच हमारे जो है यहाँ पे ये एक हमारा ये हमारा T पॉइंट है और ये हमारा S पॉइंट है। तो यहाँ पे हमारा एक C, एक संधारित्र ये, एक संधारित्र ये और एक संधारित्र ये, ये तीनों एक दूसरे से श्रेणी क्रम में जुड़े हैं और ये हमारे ये ये दोनों भी एक दूसरे के श्रेणी क्रम में जुड़े हैं। तो हम क्या करेंगे, इन तीनों का जो है श्रेणी क्रम में निकालेंगे जो है तुल्य धारिता। फिर उसके बाद जो है जो इन दोनों के जो है श्रेणी क्रम में हमारी जो धारिता आएगी उसका क्या करेंगे, समांतर क्रम में ले लेंगे ले लेंगे। तो हम मान लेते हैं हमारा यहाँ पे इस तरफ वाला जो हमारे ये तीन संधारित्र जुड़े हैं इनकी जो तुल्य धारिता हम मान लेते हैं हमारी कितनी है, इनकी अगर हम तुल्य धारिता मान लेते हैं हमारी कितनी है, सी पी एस टी है। ओके, पी एस टी और आर है। और इसके बाद हमारा जो है यहाँ पे इन दोनों इधर वाले दोनों संधारित्र की तुल्य धारिता हम यहाँ पे ये मान लेते हैं क्या है हमारी पी क्यू आर है। तो ये सी हमारा क्या है, पी क्यू और आर है। और ये दोनों हमारे क्या हैं, समांतर क्रम में जुड़े हैं तो समांतर क्रम में सीधा हम ऐड कर देते हैं। ओके, इसको हम क्या करते हैं, यहाँ पे इसको हम जो समीकरण एक मान लेते हैं। अब हम क्या करेंगे, यही दोनों निकालेंगे। सबसे पहले हम सी पी क्यू आर निकाल लेते हैं। तो हमारे यहाँ पे सी पी क्यू आर क्या हो जाएगा, सी पी क्यू आर हमारा यहाँ पे इसको वन डिवाइड करेंगे, क्योंकि हमारा क्या है, ये दोनों जो है यहाँ पे ये दोनों एक दूसरे के जो है श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं। तो जब भी दो संधारित्र एक दूसरे के श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं तो हम क्या करते हैं, वन बाई सी इक्विवेलेंट हमारा क्या हो जाता है, one by C one plus one by C two हो जाता है। तो यहाँ से ये हमारा one by C plus one by C हो जाएगा। तो यहाँ से जो हमारा C P Q R calculate होकर आता है वो कितना हो जाता है, यहाँ पे सी पी क्यू आर हमारा जो है यहाँ पे सी डिवाइडेड बाई टू हो जाता है। इसी तरीके से हम जो है C P S T R भी निकालेंगे। तो हमारा यहाँ पे सी पी एस टी आर हमारा कितना हो जाएगा, ये भी हम यहाँ पे इसको भी वन डिवाइड डिवाइड में करेंगे तो ये हमारा कितना हो जाएगा, यहाँ पे तीन संधारित्र हमारे श्रेणी क्रम में जुड़े हैं तो हमारा जो तुल्य हो जाएगा इन तीनों का क्या हो जाएगा, वन बाई में हम तीनों ऐड कर देंगे। तो ये वन बाई सी प्लस हमारा वन बाई सी प्लस हमारा जो है वन बाई सी हो जाएगा। ओके, तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ से जो हमारा सी पी एस टी और आर आएगा, ये कैलकुलेट होकर हमारा क्या आ जाएगा, सी डिवाइडेड बाई थ्री आ जाएगा। अब हमने यहाँ पे जो है सी पी एस टी आर भी कैलकुलेट कर लिया और C P Q R calculate कर लिया, दोनों को ऐड कर देंगे तो हमारा सी पी आर आ जाएगा। इस पी पॉइंट और आर के बीच हमारी तुल्य धारिता कैलकुलेट होकर आ जाएगी। ओके, हम दोनों को ऐड करेंगे तो हमारे यहाँ पे जो है सी पी आर कितना हो जाएगा, ये हमारा जो है सी पी आर हो जाएगा हमारा, C P S T R हमारा कितना सी डिवाइडेड बाई थ्री है और सी पी क्यू आर हमारा कितना है सी डिवाइडेड बाई टू के बराबर है। तो जब दोनों को सरल करते हैं तो हमारा ये कितना हो जाता है, हमारा ये जो है सी पी आर क्या हो जाता है, ये हमारा यहाँ पे सरल करने के बाद ये हो जाता है हमारा, इन दोनों को अगर हम सरल करेंगे तो ये five C divided by six हो जाएगा। ओके, अब ये तो हमारा जो है सी पी आर आ गया, हमारा जो है यहाँ पे जो है P और R बिंदुओं के बीच हमारी तुल्य धारिता कैलकुलेट हो गई। अब हम क्या करेंगे, इस P और Q बिंदुओं के बीच में हम जो है धारिता को कैलकुलेट करेंगे, निकालेंगे। तो यहाँ पे हमारा जो है अगर P और Q वाले पॉइंट के पॉइंट को अगर हम देखें तो हमारा एक संधारित एक संधारित्र हमारा जो है यहाँ पे जुड़ा हुआ है, और बाकी ये चारों हमारे क्या है, एक दो तीन और ये चार, ये चारों के चारों हमारे श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं। तो मीन्स हमारा क्या हो जाएगा, जो सी पी क्यू हो जाएगा वो क्या हो जाएगा हमारा यहाँ पे, यहाँ पे हमारा जो है सी पी क्यू क्या हो जाएगा, ये सी पी क्यू हमारा क्या हो जाएगा, हमारा हो जाएगा सी, ये हमारा जो है इनके बीच हमारी तुल्य धारिता को हम क्या मान ले रहे हैं, पी टी एस आर और क्यू मान ले रहे हैं ये। ओके, तो हमारा ये कितना हो जाएगा, सी पी टी एस आर और क्यू हो जाएगा। ओके, प्लस हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा, प्लस हमारा जो है सी पी क्यू हो जाएगा। ओके, यहाँ पे ये हमारा दूसरा क्या हो जाएगा, सी पी क्यू, इसको हम डैश से कर दे रहे हैं क्योंकि ऑलरेडी हमने यहाँ पे सी पी क्यू लिख रखा है। ओके, तो अब इसके बाद हम क्या करेंगे, सबसे पहले ये जो है हम यहाँ पे जो है C P T S R Q calculate करेंगे, तो ये हमारा कितना हो जाएगा, यहाँ पे जो है सी पी टी, ओके, तो सबसे पहले हम यहाँ पे इसको कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पे हमें पता ही है हमारे चार, चारों के चारों संधारित्र श्रेणी क्रम में जुड़े हैं। तो श्रेणी क्रम में क्या होता है, हम क्या करते हैं वन बाई में जो है इक्विवेलेंट ले लेते हैं। तो वन बाई सी इक्विवेलेंट हमारा कितना P T S R Q equal to हो जाएगा हमारा चार संधारित्र श्रेणी क्रम में जुड़े हैं, तो चारों को हम जो है वन बाई करके ऐड करेंगे, one by C plus one by C plus one by C plus हमारा जो है वन बाई सी। तो ये हमारा टोटल कितना हो जाता है, यहाँ पे जो है C P T S R Q हमारा कितना हो जाता है, ये सी डिवाइडेड बाई फोर के बराबर हो जाता है। और हमारा जो सी पी क्यू डैश है सिर्फ और सिर्फ एक ही संधारित्र वहाँ पे ऐड है जो कि हमारी जो है सी के बराबर है। अब ये दोनों वैल्यू हम जो ले जाके जो है इस समीकरण में पुट कर देंगे, तो ये हमारा कितना हो जाएगा, जो सी पी क्यू कैलकुलेट होके आएगा ये कितना हो जाएगा हमारा C divided by four plus जो है सी के बराबर हो जाएगा। तो जब इसको हम सरल करते हैं तो हमारा सी पी क्यू कितना हो जाता है, ये C P Q equal to हमारा हो जाता है five divided by four C के बराबर हो जाता है। अब हमें क्या करना है, हमें सी पी आर, हमें क्या करना, हमें C P R divided by जो है सी पी क्यू, इन्हीं दोनों का अनुपात लेना है। तो सी पी आर हमारा कितना आया है, सी पी आर हमारा आया है फाइव सी डिवाइडेड बाई जो है सिक्स के बराबर आया, और सी पी क्यू कितना आया five C divided by four, तो फोर हमारा ऊपर आ जाएगा और नीचे हमारा क्या हो जाएगा फाइव सी हो जाएगा। तो ये फाइव सी हमारा यहाँ पे फाइव सी से कैंसिल हो जाता है। तो जब इसको हम सरल करते हैं तो यहाँ पे हमारा जो C P Q divided, sorry ये हमारा क्या है C P R divided by हमारा C P Q equal to हमारा कितना हो जाता है, ये यहाँ पे ये जो हमारा टू हो जाएगा, टू से कैंसिल कर देंगे और ये थ्री हो जाएगा। तो ये कितना हो जाता है हमारा टू डिवाइडेड बाई थ्री के बराबर हो जाता है। तो अब जो हमारा अनुपात हो जाएगा, अनुपात हम कितना लिख देंगे यहाँ पे, ये टू अनुपात जो है थ्री के बराबर हो जाएगा। जो हमारा आंसर हो जाएगा कितना हो जाएगा, टू अनुपात थ्री के बराबर हो जाएगा। अब अगर हम चारों ऑप्शन को देखें तो जो हमारा पहले ऑप्शन में थ्री अनुपात वन है तो ये हमारा रॉन्ग है, सेकंड में फाइव अनुपात टू है तो ये भी रॉन्ग है, थर्ड हमारा टू अनुपात थ्री है, ये हमारा जो है राइट ऑप्शन है, फोर्थ हमारा रॉन्ग है। ओके, हमारा इस क्वेश्चन का थर्ड ऑप्शन जो है राइट ऑप्शन हो जाएगा।
एक्चुअली हमने इस क्वेश्चन में क्या किया, हमें क्या करना था, यहाँ पे जो है P और R के बीच तुल्य धारिता निकाल के P और जो है Q के बीच तुल्य धारिता निकाल के जो है उसका अनुपात लेना था। तो P और R के बीच हमने तुल्य धारिता कैसे निकाली, यहाँ पर हमारा जो है ये संधारित, ये संधारित और ये, ये तीनों श्रेणी क्रम में जुड़े थे और ये संधारित और ये संधारित ये श्रेणी क्रम में जुड़े थे, तो दोनों को हमने तुल्य लेके बाकी वो दोनों समांतर क्रम में जुड़े थे उनका तुल्य ले लिया। तो इसी तरीके से यहाँ पे P और Q के बीच हमें तुल्य धारिता निकालनी थी, तो P और Q के बीच हमारे क्या हो जाएंगे, एक ये संधारित, ये संधारित और ये तीसरा और ये चौथा, ये चारों श्रेणी क्रम में जुड़े थे, तो इनका श्रेणी क्रम में तुल्य ले लिया। और फिर इसके साथ ये C के साथ हमारा क्या था, समांतर क्रम में थे, तो यहाँ से हमने जो इस तरीके से PQ का जो है तुल्य धारिता निकाल लिया। फिर उसके बाद PR और PQ के जो है हमने अनुपात निकाल लिया, जो कि हमारा कौन सा ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो गया। फिर उसके बाद हमारे इस क्वेश्चन का यहाँ पे थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो गया। तो यहाँ से हमारा जो है क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है। Okay, thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।